तो हमारा जो प्रोजेक्ट है ये एयरपोर्ट से एग्जैक्टली पाँच मिनट दूर है। जब आप नेशनल हाईवे 566 लेकर आते हैं दाबोलिम एयरपोर्ट से बाहर, जो मैं आपको ये बता रही हूँ, ये वाला जो आप लेकर आते हैं, आप जाएंगे तो यहाँ पे एक कट आता है जो बिरला मंदिर की तरफ जाता है, जो बिरला मंदिर और बिट्स पिलानी है। ये आपका बिरला मंदिर बना है, अभी रिसेंटली जून में खुला है यहाँ पे, और ये पूरा बिट्स पिलानी का कैंपस है। ये जो वॉल है ये हमारी कॉमन वॉल है। तो अगर आप देखेंगे ये नेशनल हाईवे से ऊपर आए, ये मेरा एंट्रेंस है, ये जय किसान क्लब रोड बोलते हैं इसको। यहाँ से आप शुरू करेंगे, ये मेरा 27 एकड़ का लैंड पार्सल यहाँ से लेकर ये पूरा घूमता हुआ आ रहा है। ये पूरा का पूरा मेरा 27 एकड़ है। इसमें मेरे प्लॉट साइज होंगे 2500 से स्टार्ट होंगे। <coughs> सॉरी बात
यस सर, पच्चीस सौ स्क्वायर फीट से।
2500 से स्टार्ट होते हुए, हाँ 2500 ठीक है। और आपको एक आइडिया दे दूं, ये है आपका टाटा द रियो दी Goa, ये देख रहे हैं आप? तो ये आप अगर आप देखें तो आपके जो कस्टमर बेस है वो लोकेशन आप सेम ही सेल आउट कर रहे हैं। बस यही है कि आप दो डिफरेंट प्रोडक्ट्स बेचेंगे, क्योंकि आप आपके पास ऑलरेडी सोर्सिंग है इस लोकेशन की, क्योंकि आप टाटा टाटा का जो प्रोजेक्ट बेच रहे हो वो ऑलरेडी इसी मार्केट का सोर्स है। तो अगर आप लोकेशन कोई पर्टिकुलरली ये देख रहा है तो आप उसको ये दोनों प्रोडक्ट्स में जो है आप जो लैंड का लैंड और रेसिडेंशियल का रेसिडेंशियल पिच कर सकते हैं। आपका बेस्ट ये है कि हमारा इंक्लिनेशन डाउन है, तो मतलब जब आप एंटर करते हैं मेरे प्लॉट में यहाँ से ये नीचे जाता है, तो सबसे ऊपर आपके प्लॉट्स हैं जहां से आपको बिरला मंदिर का अनऑब्स्ट्रक्टेड व्यू है इस तरफ से। अगर आप इस तरफ देखें यहाँ पूरा का पूरा मैंग्रोव फॉरेस्ट है, तो ये फॉरेस्ट एरिया वैसा ही रहेगा। और आपका एरियल डिस्टेंस में जो टाटा जो प्रमोट करता है कि सी व्यू, वही आपका बैकवाटर्स व्यू यहाँ पर भी है। ठीक है, तो ये आप it is not a sea view, क्योंकि अगर टाटा सी व्यू कह रहे हैं तो वो गलत है, क्योंकि ये बैकवाटर्स है, यहाँ कोई सी नहीं है, ये एक तरह से रिवर ही कह सकते हैं, जुआरी रिवर। तो बेसिकली आपका टाटा से भी आपका ये आइलैंड है एक साइज साउथ जसिंटो आइलैंड, ये बहुत फेमस है। ये एक्चुअली बिल्कुल पानी के बीच में है और इसका फेमस पार्ट ये है कि ये एक पर्टिकुलर प्लेज में है Goa में, कि यहाँ पे ये लोग कभी भी कोई बाहर वाले को नहीं आने देंगे। तो अगर आप इस आइलैंड की खा-, खासियत ये है कि यहाँ पे सब पुराना आर्किटेक्चर है, कोई नई बिल्डिंग्स कुछ नहीं है। तो लोग लिटरली इसे पानी के बीचों बीच क्रॉस करके इस आइलैंड को देखने जाते हैं। एक अमेजिंग फूड है, इनके आर्किटेक्चर्स और पुराने चर्चेज हैं जिसको देखने के लिए लोग जाते हैं साउथ जसिंटो में। तो ये जो है ये पूरा का पूरा पानी से घिरा हुआ है, ये आपका बैक वाटर व्यू है, ये आपका बैक वाटर्स कह सकता हूँ मैं इसको एक तरह से। तो ये बे का व्यू आपको आता है आपके जो भी कस्टमर्स हैं। तो ये और बिल्कुल बिरला मंदिर और बिट्स पिलानी के कैंपस को लगकर है, और ये आपका पूरा का पूरा लैंड पार्सल है। आसपास देखेंगे तो टाटा के आसपास आपका प्रोविडेंट का प्रोजेक्ट चल रहा है, उनमिया सनडांस है, आपके मोहिद्दीन के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। तो यहाँ पे आपके रेसिडेंशियल काफी हैं।
इन टर्म्स ऑफ रेसिडेंशियल अगर बोलूँगी तो नॉट रेसिडेंशियल रेसिडेंशियल बट आपके अपार्टमेंट्स वाले बहुत हैं। पर ये मोस्टली जैसे टाटा आपका अफोर्डेबल हाउसिंग में आ जाता है, क्योंकि वो अपार्टमेंट्स की अगर आप बात कर रहे हैं, जो अगर एक कस्टमर पर्टिकुलरली अपने लिए कंफर्ट देख रहा है, वो टाटा नहीं लेगा। क्यों? क्योंकि उसको अपने हिसाब से एक प्रॉपर रूम वगैरह चाहिए होगा, यू नो प्रॉपर विला बना के चाहिए होगा। तो वहाँ हमारा प्रोडक्ट आपके काम आ जाएगा पिच करने के लिए। ठीक है? तो मिस्टर बनर्जी आई होप आपको हमारी लोकेशन अंडरस्टैंडिंग हो गई है एक। परफेक्ट। नाउ मैं आपको कॉन्सेप्ट बता देती हूँ, क्योंकि आपने Goa में नॉर्मली प्रेस्टीज के साथ भी आपने अ, अमाना किया होगा शायद, प्रेस्टीज अमाना और अ, आप जो प्रोजेक्ट्स बात कर रहे हैं तो डायनामिक्स के साथ आप अल्दिया दी Goa बेच रहे हैं? परफेक्ट। हाँ, राइट। अल्दिया दी Goa तो हम सब जानते हैं, काफी खूबसूरत है। कौन सा हयात वाला बेच रहे हो जो हयात के साइड में है? जो आपका ये यूनिवर्सिटीज के नीचे दिखता है पूरा वास्को की तरफ। तो ये जो प्रोजेक्ट्स हैं ये सब आप रेडी विला देख रहे हैं। अब आपको ये अंडरस्टैंडिंग मैं दे दूँ कि Goa में रेडी विला लेना, अपार्टमेंट लेना कंपेरेटिवली आसान है, पर अगर आप बात करें लैंड लेने की तो बहुत चैलेंज है। तो मैं उसका एक चैलेंज का आपको एक अंडरस्टैंड, हाँ, आपको सिर्फ सीआरजेड जोन नहीं देखना पड़ता है, इसके अलावा भी आपको पोर्चुगीज लॉस देखने पड़ते हैं। अब पोर्चुगीज लॉस क्या कहते हैं कि क्योंकि Goa को इंडिपेंडेंस 1961 में मिली है, तो 1961 के हिसाब से उनका रूल ये कि अगर 1961 तक कोई भी वहाँ जन्मा है, वो चाहे पोर्चुगल में रहता हो, यूएस में रहता हो, वो कभी भी आके अपनी इनहेरिटेंस क्लेम कर सकता है। उसके अलावा आपको अगर चेक करते हैं, आप जाते हैं अलग अलग बैंक्स के पास, सबके पास जाते हैं, चेक करते हैं कि कोई आदमी है जो यू नो इस इसका ओनर था इस लैंड का, वो मर गया है, उसका कोई पीछे नहीं है, तो आपको चर्च जाके बरियल रिकॉर्ड्स भी चेक करने पड़ते हैं। मतलब इतनी सारी ड्यू डिलिजेंस। इस ये सब करने के बाद भी आपको 19 अथॉरिटीज के पास जाना पड़ता है टू वेरीफाई कि लैंड टाइटल क्लियर है कि नहीं। तब जाके, और ऑलमोस्ट इस प्रोसेस में आधे लोग लैंड नहीं लेते हैं, इसलिए आपका आपका जो कस्टमर बेस है वो विला अपार्टमेंट में बहुत जाता है। क्यों? क्योंकि उनको ये सब हैसल्स नहीं चाहिए। तो ये जो पूरा का पूरा हैसल है ये House of Abhinandan Lodha करके देगा उनको। उनको सीधा का सीधा लैंड मिलेगा, क्लियर टाइटल के साथ मिलेगा, उनको सिर्फ आके कंस्ट्रक्ट करना है, सारे अप्रूवल्स हम लाके देंगे। ओके, सेकेंडली आपका जैसे Goa कैसा है, Goa is divided in three parts. अगर मैं आपको आइडिया दूं तो एक होता है आपका सेंटर में एकदम Goa, जो कि आपका हिली टेरेन है, जहाँ पे आप लोग ट्रैकिंग व्रेकिंग करना पसंद करेंगे। जस्ट वन मोमेंट, जैसे ये है आपका, यहाँ पे लोग खरीदते नहीं है, यहाँ पे लोग ट्रैक करेंगे, यू नो घूम फिर के वापस आ जाएँगे। फिर थोड़ा बाहर आएँगे तो आपका सिटी एरिया आता है, पंजिम, मापसा, मडगांव। इसका कैसा है, ये कोस्ट से दूर है, पर यहाँ पे आपका रेसिडेंशियल भी है, यहाँ पे आपका कमर्शियल्स भी हैं, शॉप्स हैं, जॉब्स हैं। और तीसरा Goa है जो कि सब जानते हैं, कोस्ट, पूरा का पूरा समुंदर के पास। यहाँ पे लोगों का डिमांड बहुत है टूरिज्म के लिए, यहाँ खरीदने के लिए समुंदर के पास। यहाँ एवरेज ही बीस हजार रुपए पर स्क्वायर फीट जाता है। आप एल्डिया दी Goa ही देख लीजिए, एल्डिया दी Goa ही जिस रेट पे जाता है ready villa, which is not six crore से नीचे, सिक्स करोड़ मिनिमम जा रहे हैं।
हम वही बोल रहे हैं कि आपको बनाने रेडी विला और उसमें कैसा चॉइस नहीं रहती। एक सेम पैटर्न है एक पोर्चुगीज थीम का, जहाँ पे सब एक जैसे ही विला है। एक अपनी जो होता है, जो दिल्ली का एक खासियत है कि मुझे अपनी तरीके से चाहिए कोठी, वो वाली फीलिंग नहीं कर पाते हैं। तो ये जो है कोस्टल लाइन का इश्यू ये हो गया है अब कि गवर्नमेंट क्योंकि रेवेन्यू पूरा कमाती है टूरिज्म से, तो उनका लॉजिक ये है कि भाई अब वो जो पूरा रेसिडेंशियल जो शोर लाइन है, इस पे सिर्फ हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री ही करेगी काम, which means कि आप अब वहाँ पे रेसिडेंशियल लैंड नहीं मिलेंगे आपको कोस्ट लाइन पे। तो ये कोस्ट लाइन का कैसा हो गया है, ये जो लैंड हम लेकर आ रहे हैं ये लास्ट लैंड है उस कोस्ट लाइन पे। इसके बाद आपको पूरे Goa में कहीं भी कोस्ट लाइन पे अनलेस it's a resale आपको प्योरली लैंड नहीं मिलेगा रेसिडेंशियल के लिए। तो इसलिए इस लैंड की और अहमियत बढ़ जाती है क्योंकि ये लास्ट कोस्टल लैंड है, इसके बाद आपको कोस्टल लैंड नहीं मिलेगा। नाउ जब हम कहते हैं ये बात, आपको I am sure Aldia di Goa ने भी आपको इंफ्रा के बारे में एक आइडिया दिया होगा कि क्या-क्या इंफ्रा Goa में बड़ा है। तो मैं भी आपको एक थोड़ा सा आइडिया दे दूं कि क्या पिछले पांच सालों में हुआ है। तो मेजरली उनके काफी जो हमारा कैसा है दिल्ली में मेट्रो है, बसेस हैं, ट्रेन्स हैं, लोकल्स भी हैं। आप ट्रैवल करने के कई तरीके हैं। Goa में सिर्फ रोड है, वहां पे सब रोड से ही ट्रैवल करते हैं। और रोड भी उनका कैसा था क्योंकि इतना टूरिज्म स्पैन नहीं था तो नॉर्मली इतने रोड्स थे कि कोई जमीन ब्रिज के नीचे से, कोई कच्चे के पुल थे। तो इन्होंने काफी इंफ्रा बढ़ाया है। अभी उन्होंने दो केबल ब्रिजेस बनाए हैं। एक अटल सेतु तो सब जानते हैं, पंजिम जो अपना कसिनोज है उसके ऊपर बना है, फर्स्ट केबल ब्रिज जो पूना इसमें बना था जो Goa में। अब ये दूसरा बन रहा है जो कि दाबोलिम एयरपोर्ट तक जाएगा, जो कि जुआरी ब्रिज है। ये ब्रिज का एक लेग खुल गया है और एक लेग खुलने वाला है। उसके अलावा आपकी दो ऑब्जर्वेटरीज हैं जो कि एकदम आईफिल टावर जैसी ऑब्जर्वेटरीज बना रहे हैं उस ब्रिज के ऊपर। लोग लिटरली वहां ऊपर जाके खड़े होकर पूरा Goa देख सकते हैं। The best part is उन ऑब्जर्वेटरी से हमारा पूरा प्लॉट दिखता है। उसके अलावा मोपा एयरपोर्ट आ गया है। उसके अलावा नेशनल हाईवे जो कि बॉम्बे से लेकर ऑल the way Kanyakumari तक था, नेशनल हाईवे 66, उसके भी अंदर के स्ट्रेच Goa के दो बना दिए गए हैं। आपका इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल आ रहा है Goa में 2024 में। उसके अलावा आपका पनवेल जो कि बॉम्बे से लेके Goa तक का एक हाईवे बन रहा है जो इस साल के एंड तक शुरू हो जाएगा, जो कि पांच घंटे में बॉम्बे टू Goa कर देगा। तो ये सारे जो इंफ्रा हो रहे हैं, इनफैक्ट जो पिछले पांच सालों में हुए, अगर उसका एक आइडिया दूं तो ये देख सकते हैं आप। हमने कुछ मेन मेन जगह ली है, पर ये मिनिमम अप्रिसिएशन 100% है। मिनिमम 100% का अप्रिसिएशन चल रहा है। मिनिमम बोल रही हूँ मैं, मैक्सिमम तो डेढ़ सौ तक भी गया है कुछ कुछ जगहों में सिर्फ पांच सालों में, क्योंकि इंफ्रा हुआ है। क्योंकि लोग अब मुंबई इस Goa में ऑलमोस्ट आधे घंटे में ब्रिजेस के थ्रू जल्दी से नॉर्थ से साउथ पहुंच सकते हैं। और हमारी लोकेशन का फायदा ये है, ये सेंटर है Goa का। आप जैसे लोग बोलते हैं मुझे मोपा के पास लेना है, क्यों लेना है आपको मोपा के पास? मोपा बिल्कुल महाराष्ट्र के बॉर्डर पर है। आपको अगर साउथ Goa घूमने जाना है तो आप सोचते रह जाएंगे। कोई कहता है कि मुझे you know particularly इसी जगह पे लेना है, तो अगर आप वास्को की जगह लेते हैं, वास्को एक ऐसी जगह है जो सेंटर में आती है। अगर आप नॉर्थ जाएं या साउथ जाएं, एक्सट्रीम नॉर्थ पॉइंट और एक्सट्रीम साउथ पॉइंट दोनों इक्विडिस्टेंट है आपके।
तो ये एक उनके लिए फ़ायदा रहता है फॉर समबडी जिसको सिर्फ एक फ्लाइट लेके आना है, उतरना है, 5 मिनट में अपने लोकेशन पे पहुँचना है। It's just a flight away. And best part is ये उस शोर लाइन पे आ रहा है जहाँ पे नोन नेम्स है। अब हम being from Delhi and all, हमें आधी जगह जो Goa की पता है वो सब मूवीज़ की वजह से पता है। अगर मैं कहूँ चापोरा फोर्ट तो आप कहेंगे अरे दिल चाहता है मूवी थी। अगर मैं कहूँ अगोड़ा फोर्ट तो हनीमून ट्रैवल, सबसे बेस्ट है सिंघम, सबकी फेवरेट मूवी, उसमें जो फेवरेट सीन जो जेटी का था, वो डॉ- जो एग्जैक्टली जिसमें अजय देवगन को गुस्सा आता है और वो काफी गाड़ी वालों को गिरा देते हैं, वो डोना पॉला जेटी पे हुआ है पूरा सीन। अगर आप बात करें, अ, इस शोर लाइन पे आपके राजभवन जो है उनका Goa का लेजिस्लेटिव, वो भी आपका इसी शोर लाइन पर है। आपका मैरियट, आपकी यू नो लेटेस्ट मूवी, अ, गहराइयाँ, उसका जो विला था वो भी ये है अहिल्या बाय द सी। अगर आप आगे जाएँगे आपका कन्वेंशन सेंटर, ग्रैंड हयात, सब इसी शोर लाइन पे है। तो इसलिए इसको काफी सेलिब्रेटेड शोर लाइन कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें इसी शोर लाइन पे हमारे, अगर आप और थोड़ा नीचे जाएँगे तो यहाँ पे आपका सबसे बड़ा होटल है Goa का, जो है ताज एक्सोटिका। ताज एक्सोटिका का daily rental on an off season is 22 से 25 and on season is 35 to 50 per day per room. तो आप एक अंडरस्टैंडिंग जब आरओआई का एक्सप्लेनेशन देते हैं अपने कस्टमर्स को, उनको ये बता सकते हैं कि अगर ताज एक्सोटिका एक रूम का ले रहा है, आप अपना विला भी उस रूम पे रेट पे लगाएँगे तो आपका एक दिन का रे-, रेंट ऑफ सीजन भी 25,000 आता है। और क्योंकि हम आपको प्रॉपरली आपको दे रहे हैं पूरी अम्यूनिटीज के साथ पूरा गेटेड कम्युनिटी। बेस्ट पार्ट क्या है कि Goa फिर ऑफ सीजन लिमिट में नहीं होगा। गो-, Goa ऐसा है कि लोग बारिश में, क्योंकि जब छुट्टियाँ पड़ती हैं बच्चों की, आप आ जाइए, अपने विला में रहिए, एंजॉय कीजिए, बीच नहीं जा रहे पर आप सारी अम्यूनिटीज एंजॉय कीजिए और एक वेकेशन भी हो जाता है। तो Goa धीरे-धीरे ऑफ सीजन ऑन सीजन के मोड से बाहर निकल रहा है। अब लोग अपने-अपने घर बना रहे हैं वहाँ पे, जिससे कि बस एक शहर से निकल पाए और कहीं जाके आराम कर पाए, तो वो बारिश का मौसम कहीं अच्छी जगह एंजॉय कर पाए। तो ये एक कॉन्सेप्ट जो है वो बदल रहा है कि हाँ ऑन सीजन होता है, ऑफ सीजन, और वो सिर्फ एक कमर्शियल मार्केट के हिसाब से होता है अभी। तो ये बेसिक एक पूरी अंडरस्टैंडिंग है हमारे प्रोजेक्ट की कि हम क्या ला रहे हैं। हम लोग अभी फिलहाल कोट कर रहे हैं 2500 स्क्वायर फीट के लिए दो, two and half crore plus taxes. अभी हमारा ईओआई फेज बिल्कुल एक्सेप्टेबल है वो रख चुका है, जहाँ पे आपके अगर कोई भी कस्टमर अपना एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट अलीबाग की तरह जैसे 99,000 का प्लेस करना चाहे, तो मैंने जैसे कि वो ऊपर से एलिवेशन से जहाँ पे बेस्ट व्यू है वो प्लॉट्स पे उनको प्रायोरिटाइज कर सकती हूँ। उनको मॉनेटरी बेनिफिट मिलेगा क्योंकि वो जल्दी आए हैं, क्योंकि ये स्टार्टिंग के 40-50 कस्टमर्स के लिए होता है। उसके बाद फिर जब मैं मार्केट में अपना पूरा लेआउट खोलूँगी, then I will not give those benefits of priority. फिर जो आपके पास एलोकेशन है वो प्लॉट आपको मिलता है। तो आप अभी से अपने कस्टमर्स को मार्केट कर सकते हैं कि क्योंकि प्राइसिंग अभी रिवील होना बाकी है। जैसे हमने अलीबाग में मार्केट किया था 2.7 पे, जब हमने एकदम स्टार्ट किया था। मैं खुद अलीबाग टीम के साथ थी प्री लॉन्च में, आई एम नॉट श्योर मैं आपसे मिली कैसे नहीं, बट मैं खुद अलीबाग टीम के साथ थी प्री लॉन्च में। सो पर्टिकुलरली हमने 2.79 पे ही एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट उठाया था। फिर जब हमने जेबीपी किया था और सीपी मीट किया था तब हमने 1.44 का प्राइसिंग लेके, 49 का प्राइसिंग लेकर आए थे। और आज की तारीख में Alibag is already at 1.69 plus.
ओके, तो आप अपने कस्टमर्स को मार्केट कर सकते हैं कि बेस्ट प्राइसिंग तो आएगी आएगी, बस अपॉर्चुनिटी ना जाने दें। क्योंकि इस वक्त अगर अपॉर्चुनिटी चली गई तो फिर वो क्योंकि प्लॉट्स लिमिटेड है, लोकेशन प्राइम है। क्योंकि Goa एक ऐसी लोकेशन है जो हमने पिछली बार जब खोली थी तो हमने एक हफ्ते में सेल ऑफ कर दी थी। मैं इंपीरियल Goa के साथ भी वर्क कर चुकी हूँ, मैं अलीबाग के साथ भी काम कर चुकी हूँ। ये मेरा तीसरा लग्जरी प्रोजेक्ट है with House of Abhinandan Lodha. तो पर्टिकुलरली अगर मैं बात करूँ तो लग्जरी के एंड पे Goa इज अ लोकेशन जो सिर्फ नाम पे बिक जाती है। एंड ये आपसे अच्छे कोई नहीं जानेगा क्योंकि आप Goa मार्केट में ऑलरेडी काम कर रहे हैं। तो आपका कोई भी सवाल हो मेरे लिए, you know anything that you think you would need help with और हमारी तरफ से कोई असिस्टेंस?